सोमबार बर्द का था एक समय की बात है किसी नगर में एक साहु कार रहता था उसके घर में धन की कोई कमी नहीं थी लेकिन उसकी कोई संतान नहीं थी इस कारण वो बहुत दुखी रहता था पुत्र प्राप्ति के लिए वो परदेख सोमबार को बर्द रहता था और पूरी सर पार्वती पर्शन हो गई और भागवान सिव से उस साहुकार की मनोकामना पुन करने की आगर किया पार्वती जी की इच्छा सुनकर भागवान सिव ने कहा कि हे पार्वती इस संसार में हर प्रानी को उसके कर्मों का फल मिलता है और उसके भाग्ये में जो हो उसे भोगना ही परता है लेकिन पार्वती जी ने साहुकार की भक्ती का मान रखने के लिए उसकी मनुकामना फून करने की इच्छा जताई माता पार्वती के आगरा पर सीव जी ने साहुकार को पुत्र प्राप्ती का बर्दान तो दे दिया लेकिन साथ ही या भी कहा कि उसके बालक की आयू केबल बारवर्ष होगी माता पारवती और भगमान सीव की बात चित को साहुकार सुन रहा था उसे न तो इस बात की खुशी थी और नहीं दुख वह पहले की बाती सीव जी की पूजा करता रहा कुछ समय के बाद साहुकार के घर में एक पूत्र का जनम हुआ जब वह बालक 11 वर्ष का हुआ तो उसे पढ़ने के लिए कासी भेज दिया गया साहुकार ने पूत्र के मामा को बुला कर उसे बहुत सारा धन दिया और कहा कि तुम इस बालों को कासी विद्या प्राप्ति के लिए ले जाओ और मागर में यक कराना जहां भी यक कराओ वहां बढ़ामनों को भोजन कराते और दचना देते हुए जाना दोनों मामा भतीजे इसी तरह यक कराते और बढ़ामनों को दान दचना देते गासी की ओर चल परा रात एक नगर परा जहां नगर में राजा की कन्या का विवा था लेकिन जिस राजकुमार से उसका विवा होने वाला था वो एक आख से कन्हा था राजकुमार के पिताने अपने पुत्र के कनहा होने की बात को छुपाने के लिए चाल सोची साहुकार के पुत्र को देखकर उसने मन में एक विचार लाया उसने सोचा क्योंना इस लड़के को दुला पना कर राजकुमारी से विवा करा दू बिवा के बार उसको धन देकर विदा कर दूँगा और राजकुमारी को अपने नगर ले जाओंगा लड़के को दुलेव के बस्त पहना कर राजकुमारी से बिवा करा दिया लेकिन साहुकार का पुत्र इमंदार था उसने या बात नियाई संगत नहीं लगी उसने अफसर पाकर राजकुमारी की चुन्नी के पलों पर लिख दिया कि तुमारा विवा मेरे साथ हुआ है लेकिन जिस राजकुमार के संग तुम्हें भेजा जाएगा वो एक आँख से कना है मैं तो कासी पढ़ने जा रहा हूँ जब राजकुमारी ने चुन्नी पर लिखा बाते पढ़ी तो उसने अपने माता पिता को यह बात वताए राजा ने अपनी पुत्री को विदा नहीं किया जिसके बरात वापस चली गई दूसरी और साहुकार का लड़का उसका मामा कासी पहुँचे और वहाँ जाकर उन्होंने यग किया जिस दिन लड़के की आयू 12 साल की हुई उसी दिन यग रखा गया लड़के ने अपने मामा से कहा की मेरी तवियत कुछ ठीक नहीं है मामा ने कहा की तुम अंदर जाके सो जाओ सीब जी के बरतान अनुसार कुछ ही देर में उस बालक के प्राम निकल गए मिर्द भाजे को देखकर उसके मामा ने बिलाप सुरू किया संयोग बज उसी समय सीब जी और माता पारवती उधर से जा रहे थे पारवती ने भग्मान से कहा स्वामी मुझे इसके रोने के स्वर सहन नहीं हो रहा आप इस बेक्ती के कष्ट को अव्यस दूर करें जब सीब जी मिर्द भालक के समीब गए तो वो बोले कि यह उसी साहुकार का पुत्र है जिसे में बारव वर्ष की आयू का वर्दान दिया है अब इसकी आयू पूरी हो चुकी है लेकिन मातर भाव से विभोर माता पारवती ने कहा कि है महादेव आप इस बालक को अड़ आयू देने की किरपा करें अन्य था इसके बियोग से मैं इसके माता पिता को भी तरब तरब कर मर जाएंगे माता पारवती के आगरा करने पर भगवान सिव ने उस लड़के को जीवित का बरदान दिया सिव जी की किरपा से वह लड़का जीवित हो गया सिच्छा समाप्त कर लड़का मामा के साथ अपने नगर की और चल दिया दोनों चलते हुए उसी नगर में पहुँचे जहां उसका बिवा हुआ था उस नगर में भी उन्होंने यायोजन किया उस लड़के के ससुर ने भी उसे पहचान दिया और महल में ले जाकर उसकी खातेदारी की और अपनी पुतरी को विदा किया इधर साहू का र उसकी पत्नी भूखे प्यासे दाकर बेटे की परतिच्छा कर दॉते उन्होंने परण कर रखा था कि यदि उन्हें अपने बेटे की मित्ल का समचार मिला तो वो अभी प्रांत याग देंगे प्रंतु अपने बेटे की जिवित होने का समचार पाकर वो बेहत खुस हुई उसी रात भगबार सिम ने बेपारी का सोपन में आकर कहा कि मैंने तेरे सोंबार के बर्द करने और बर्द कथा सुने से परशन होकर तेरे पुत्र को लंबी आयू परदान की है इसी परकार जो कोई सोंबार बर्द करता है या कथा सुनता है और पढ़ता है उसके सभी दुख दूर होंगे और समस्त बरोकामना है पूर होंगे बोलिये स ओम जया सिब ओम कारा स्वामी जया सिब ओम कारा ब्राम्हां विश्नु सदासिवे अरिधांगी धारा ओम जया सिब ओम कारा एकानने चतुरानने पंचानने राजे स्वामी पंचानने राजे हंसासन गरुरासन विश्नु वाहनि साजे ओम जया सिब ओम कारा दो भुजी चारी चतुरी भुजी दसी भुजी अती सोहे तीन गुनी रूपे निरखिते तीरुवनी जने मोहे ओम जया सिब ओम कारा अच्छी माला बनी माला मुंडी माला धारी स्वामी मुंडी माला धारी तिर पूरारी संकारी करी माला धारी ओम जय सिब ओम कारा सेतांबर पीतांबर बाघांबर अंगे स्वामी बाघांबर अंगे सनिकादिकी गरुनादिकी भूतादिकी संगे ओम जया सिब ओम कारा करी के माधिक मंडल चाक्रे तिर सुलिधारी स्वामी चाक्रे तिर सुलिधारी सुखे कारी दुखे हारी जगे पालने कारी ओम जया सिब ओम कारा प्रह्मा विष्नु सदा सिब जानति अभी बेका स्वामी जानति अभी बेका मधु कह तब दो मारे सुर्भा यहीने करे ओम जया सिब ओम कारा लच्मि सावित्री पार्वति संगा पार्वति अर्धंगी सिब लहरी गंगा ओम जया सिब ओम कारा पर्वति सोहे पार्वति संकर कैलासा स्वामी संकर कैलासा भांगी धथूर का भोजन भश में वसा ओम जया सिब ओम कारा जटा में गंगा बहति है गल मुंदने माला स्वामी गल मुंदने माला सेसिना गिलिप टावति ओधत मिर्ग छाला ओम जया सिब ओम कारा कासी में विराजे विश्वे नाथ नंदी ब्रह्मिचारी स्वामी नंदी ब्रह्मिचारी निती उठी दर सने पावति महिमा अति भारी ओम जया सिब ओम कारा तिरे गुने स्वामी जिकी आरती जो कोई नर गावे स्वामी जो कोई जन गावे कहत सिब आनन्द स्वामी मने बांछित फले पावे ओम जया सिब ओम कारा प्रभु हर सिब ओम कारा भोला बाबा की जय पार्वति माता की जय झाल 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 झाल